नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैं कुछ लास्ट वीडियो से हम लोगों ने एक ज्ञान, ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक वीडियो सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें astrology को फ्रॉम द वेरी बेसिक से लेके और उसके एडवांस लेवल तक बताया जाएगा। और अगर ये आप सारी क्लासेस अटेंड कर लेते हैं और सारी क्लासेस देख लेते हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं कि आप एक अच्छे ज्योतिष बन पाएंगे। अब इसमें अभी तक तो हमारा वृश्चिक लगन तक का हमने देखा है। हम ये देख रहे थे कि डिफरेंट डिफरेंट लगन वाले लोगों के कैसे कैसे स्वभाव, कैसे कैसे नेचर होती है, क्या उनको सूट करता है, क्या उनके लिए अच्छी चीजें होती हैं, क्या उनके लिए बुरी चीजें होती हैं, क्या उनको अवॉइड करना चाहिए, क्या उनको अडॉप्ट करना चाहिए, वो सारा हमने वृश्चिक लगन तक के लिए बताया। तो आज हम चलेंगे धनु लगन के ऊपर। तो मैं धनु लगन पे ही चलता हूँ, ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए स्क्रीन शेयर करके आपको धनु लगन के बारे में आज दिखा देते हैं। यह है धनु लगन, यानी किसी जातक की धनु लगन हो या धनु राशि हो तो उसकी उसकी नेचर कैसी होती है, उसके लिए क्या अच्छा होता है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये तो हम जानते हैं कि धनु राशि का जो स्वामी है वो बृहस्पति होता है, ग्रह बृहस्पति। हर ग्रह को दो दो राशियां दी गई हैं, बृहस्पति को भी दो राशियां दी गई हैं, धनु राशि और मीन राशि, दो राशि बृहस्पति के पास है। तो धनु राशि का जो स्वामी है वो बृहस्पति है। सिंबल क्या है इसका? सिंबल सब जानते हैं कि आधा घोड़ा है, आधा इंसान है। एक इंसान है जो ऊपर बैठा हुआ है तीरंदाज, तीर कमान लेके, और उसका तीर कमान खिंचा हुआ है और नीचे घोड़ा घोड़ा है। तो उससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि किस तरह की नेचर इस इंसान जातक की होगी। आइडियल मैच साइन सिंह, तुला, धनु, मनुष्य और किम, कुंभ। सिंह, तुला, धनु, मेष और कुंभ, ये पांच राशि वाले लोग इनके लिए अच्छे रहते हैं। अगर इनसे इनकी दोस्ती हो तो वेवलेंथ बड़ी अच्छी रहती है और अच्छी मैचिंग इन लोगों की रहती है। लकी परफ्यूम, लाइन लॉस के नाम से परफ्यूम आता है। आप इस परफ्यूम का नाम, नाम नोट कर लीजिए, L I G N A L O E S. तो ये परफ्यूम गूगल पे आप देख सकते हैं, इसको खरीद सकते हैं। ये परफ्यूम इन लोगों के लिए बहुत अच्छा होता है जिन लोगों की धनु राशि हो या धनु लगन हो। अगर वो इस परफ्यूम को लगाएं तो बहुत ही कूल एंड काम रहते हैं और हमेशा एक रेडी चेक मूड में रहते हैं। लकी डेज इनके लिए वेडनेसडे, फ्राइडे, थर्सडे, संडे, ये चार दिन लकी हैं। इन दिनों कोई काम करें तो काम इनका सफल होने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। लकी जैम इनके लिए टोपाज है, गोल्ड के अंदर फर्स्ट फिंगर में पहनते हैं राइट हैंड में, तो टोपाज इनके लिए बड़ा अच्छा है। लकी कलर इनके लिए White, cream, green, orange, light blue, emerald, ये सब लकी कलर हैं। इनको रेड, ब्लैक और पर्ल कलर जो है वो अवॉइड करना चाहिए धनु राशि वालों के लिए। डे ऑफ फास्ट, किस दिन इनको व्रत रखना चाहिए? अगर ये व्रत रखना चाहते हैं तो थर्सडे का दिन इनके लिए व्रत रखने के लिए बहुत अच्छा दिन माना जाता है फास्टिंग के लिए। धनु लगन जो है वो विशेष फल देने वाला होता है। इन लोगों का जैसा कि आपने सिंबल देखा है कि एक हाथ आदमी बैठा है, उसके हाथ में तीर कमान है और उसने तीर कमान को खींचा हुआ है पूरा और नीचे घोड़ा है, तो इसका मतलब ये है कि जो भी जातक है, ऐसे जातकों का ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर होता है कि उन्हें कहाँ निशाना लगाना है, क्या चीज करनी है, उनका ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर होता है। बहुत ही पराक्रमी होते हैं, घोड़ा है तो इसलिए बहुत तेज होते हैं, बहुत तेजी से काम करते हैं, सर्वाधिक दार्शनिक होते हैं, सत्य बोलने वाले होते हैं ये लोग। अच्छा, इनमें यह है कि शरीर में इनकी ओबेसिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, मोटापा इनको हो सकता है। अगर गुरु थोड़ा बिगड़ा हुआ हो तो मोटापे की प्रॉब्लम अक्सर इन लोगों को पाई जाती है, जिनका धनु लगन हो या धनु राशि हो, उन लोगों के लिए। ऐसे जातक में दृढ़ संकल्प शक्ति बहुत अच्छी होती है। एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में ये लोग बड़े परफेक्ट होते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में ये लोग बहुत परफेक्ट होते हैं, विद्वान होते हैं, दया इनको पसंद होती है, ज्ञान और ऊर्जा का बड़ा अच्छा संगम इनके पास रहता है। इसलिए ऐसे लोग जो हैं चाणक्य भी बहुत अच्छे बनते हैं तो चंद्रगुप्त भी बहुत अच्छे बनते हैं। तो इन लोगों की क्वालिटीज बहुत अच्छी हैं धनु लगन वालों की या धनु राशि वालों की। ऐसे जातक न्यायप्रिय होते हैं, बहुत ही अनबायस्ड होते हैं, खुद भी गलत नहीं काम करते, दूसरों को भी गलत काम करने की इजाजत नहीं देते, तो बड़े अनबायस्ड लोग होते हैं ये लोग। अग्नि राशि है, जैसे कि हमें मालूम है कि एक पाँच नौ ये अग्नि राशियां हैं, दो छह दस ये पृथ्वी राशियां हैं, तो अग्नि पृथ्वी वायु जल चार तरह की राशियां होती हैं, तो अग्नि राशि है। तो ऐसे जातक थोड़े से गुस्सैल होते हैं, क्रोधी होते हैं, एग्रेसिव होते हैं, लेकिन बहुत जल्दी गुस्सा ठंडा भी हो जाता है उनका। द्विस्वभाव राशि है, तीन तरह की राशि होती है, चर, स्थिर और द्विस्वभाव। तो द्विस्वभाव राशि है तो ऐसे जातक थोड़े डबल माइंडेड होते हैं, उनके माइंड में रहता है कि भाई मैं ये काम करूं या ऐसे काम करूं। थोड़ा सा कई बार डिसीजन लेने में थोड़ी देर लग जाती है, लेकिन डिसीजिव होते हैं। जब डिसीजन लेते हैं तो बिल्कुल सेट डिसीजन होता है। पूर्व दिशा होती है इस राशि की, एक पांच नौ ये राशियां पूर्व दिशा कहलाती हैं। तो पूर्व दिशा में कोई काम किया जाए तो ऐसे जातक जो हैं वो अच्छे रहते हैं। मेल राशि होती है, पुरुष राशि है, तो ऐसे जातकों में पुरुषोचित गुण पाए जाते हैं। पुरुषोचित गुण मीन्स पुरुषोचित गुण पाए जाना कोई वो नहीं है, पुरुषोचित गुण किसी में भी पाए जा सकते हैं, चाहे वो स्त्री की राशि हो, स्त्री की कुंडली हो, चाहे वो पुरुष की कुंडली हो, पुरुषोचित गुण किसी भी कुंडली में पाए जा सकते हैं। मतलब जो थोड़े डोमिनेटिंग टाइप के होते हैं वो वाले गुण बोलते हैं कि पुरुषोचित गुण होते हैं।
आधा इंसान है और आधा चतुष्पद है, घोड़ा है तो वो चतुष्पद हो गया, चार पैर हो गया, आधा इंसान भी है। तो ऐसे लोग ठीक है, सोसाइटी के अंदर जब मिलते हैं, मिल जाते हैं, मिक्सअप भी हो जाते हैं, लेकिन बात अपनी स्पष्ट रूप से कहते हैं, बिल्कुल एकदम स्पष्ट रूप से अपनी बात कहते हैं, चाहे किसी को बुरा लगे या अच्छा लगे, लेकिन मिक्सअप होते हैं, उसकी जान होते हैं। पॉजिटिव ट्रेट्स, इनकी कुछ पॉजिटिव स्ट्रेंथ भी है। थोड़ा जल्दबाजी इनके दिमाग में रहती है, जल्दबाजी दिमाग में रहती है, जिसकी वजह से थोड़ी सी परेशानी हो जाती है कई बार। गतिशील है, डायनामिक है, उत्साही है, ईमानदार होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, आशावादी, मतलब चीजों को अच्छा सोचते हैं कि चीजें अच्छी होंगी, बहुत जल्दी निराशा में, निराशा के घेरे में ये लोग नहीं आते। बहुमुखी होते हैं, खुले और निष्पक्ष दिमाग वाले होते हैं, दार्शनिक, पहले बोला है कि फिलोसफर टाइप के होते हैं, बहुत ज्यादा फ्रैंक होते हैं, शर्माते नहीं हैं ज्यादा, सोसाइटी के अंदर मिक्स हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती इनके अंदर। विजनरी होते हैं, मतलब उद्यमी होते हैं, एंटरप्रेन्योर स्किल होती है इनके अंदर बहुत अच्छी। दयालु प्रकृति के होते हैं, ईश्वर से डरने वाले होते हैं, ईमानदार होते हैं, विनम्र होते हैं, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार होता है इनका, फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, ऊर्जावान होते हैं। इनसे बल से कोई काम नहीं कराया जा सकता, प्यार से काम कराया जा सकता है, तो इनके साथ प्यार दिखाना चाहिए, लेकिन अनुनय द्वारा कराया जा सकता है। जैसे मैंने बताया कि इनके साथ प्यार से काम आप कराइए, रिक्वेस्ट से आप काम कराइए, तो ये काम बहुत अच्छा करते हैं। रूढ़िवादी, अच्छा भाषण, बाहरी दिखावे और पाखंड से ये लोग नफरत करते हैं, कोई द्वेष नहीं रखते। तो देखिए कितने अच्छे गुण हैं धनु राशि वालों के या धनु जातक वालों के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी इनके अंदर कुछ लोअर स्ट्रेंथ होती हैं, जिनको अगर थोड़ा सा ये चेंज कर लें या जिसके ऊपर थोड़ी मेहनत करें, ट्रेनिंग करें, बुक्स पढ़ें या मोटिवेशन करें या काउंसलिंग क्लासेस करें, तो वो इम्प्रूव करके और भी अच्छे ये बन सकते हैं और उन लोअर स्ट्रेंथ को भी ये हायर स्ट्रेंथ में चेंज कर सकते हैं। हालांकि लोअर स्ट्रेंथ इनके अंदर बहुत कम होती है, थोड़े अधिक चिंतित होते हैं, जैसे उसके अंदर बताया कि बहुत जल्दबाजी होती है तो चिंतित थोड़े अधिक होते हैं, ये ओवर एंशियस होते हैं, बेचैन थोड़ा रहते हैं, क्योंकि बातों को जल्दी से थोड़ा उससे नहीं मानते, तो लोग इन्हें सोचते हैं कि ये कुछ घमंडी है या एटीट्यूड इनके अंदर है, ये प्रॉब्लम थोड़ी सी रहती है, तो उस पर इन्हें काम करना चाहिए। उपदेश देने की आदत थोड़ी इनकी होती है, उपदेश देते हैं, लोगों को बताते हैं कि भाई आप ऐसे कीजिए वैसा कीजिए, थोड़े पारंपरिक होते हैं बट बहुत तर्कशील होते हैं। लेकिन चूंकि द्विस्वभाव राशि है, तो मैंने जैसे पहले बताया कि द्विस्वभाव राशि के अंदर जल्दबाजी तो बहुत होती है, लेकिन निर्णय लेने में थोड़ा टाइम लग जाता है। हालांकि निर्णय लेते हैं तो अच्छा लेते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं होता, पर निर्णय लेने में थोड़ा टाइम लगा देते हैं, क्योंकि ये सोचते रहते हैं कि ऐसे करें या वैसे करें।
तो ये चीज धनु राशि वाले या धनु लगन के जातकों के लिए थी जो मैंने आपको बताई। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोगों ने अभी बैच स्टार्ट कर रहे हैं एडवांस astrology का। जो लोग भी इंटरेस्टेड हों दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हमारी कुंडली प्रैक्टिस की क्लास चलती है हर संडे, सैटरडे। जो लोग चाहते हैं वो भी इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। बस यही कहना चाहूंगा कि इसे लाइक कीजिए, मोटिवेशन बढ़ता है। नमस्कार, जय श्री।